हेलो एवरीवन, मैं Meenu cookart with minu में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए कोई रेसिपी नहीं लेके आई हूँ। आज मैं आपके लिए प्रेस्टीज ब्रांड के इंडक्शन बेस cookware सेट का unboxing की वीडियो लेके आई हूँ। काफ़ी टाइम से मैं इंडक्शन बॉटम के cookware सेट ख़रीदना चाह रही थी, लेकिन मैं समझ नहीं पा रही थी कि मैं कौन से कंपनी का non stick base induction bottom cookware set ख़रीदूँ। तभी मैंने फ़्लिपकार्ट पर एक इंडक्शन बॉटम सेट देखा तो वो मुझे बहुत अच्छा लगा। ये प्रेस्टीज का है। मैंने सोचा कि इसकी unboxing आपके सामने करूँ, जो आपको भी पता चले कि ये अंदर से कैसा है और इसकी क्वालिटी कैसी है। तो चलिए अपनी unboxing की वीडियो शुरू करते हैं। ये मैंने फ़्लिपकार्ट से चौदह सौ पंद्रह रुपये में ख़रीदा है। उस टाइम इसमें ऑफ़र चल रहा था, लेकिन जो इसका प्राइस है वो आप देख सकते हैं। पीछे की साइड दिया हुआ है जो कि टू नाइन नाइन फाइव है। तो आप देखिए ये मुझे इसमें कितना डिस्काउंट मिला है। और इसमें देखिए आपको साइज़ भी दिया हुआ है। फ्राइंग पैन है टू फोर्टी एम एम और तवा है जो उसका साइज़ है टू फिफ्टी एम एम और जो कढ़ाई है इसमें उसका साइज़ है टू फोर्टी एम एम और इसमें जो ग्लास लिड जो दी गई है उसका साइज़ भी है टू फोर्टी एम एम। चलिए अब इसे अंदर से खोल के देखते हैं। जो मैंने कलर लिया है वो मैंने रेड कलर लिया है। बाकी इसमें और भी कई सारे कलर थे, लेकिन मुझे रेड ही पसंद आया। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ये देखिए, ये इसकी कढ़ाई की लिड है। ये नीचे कढ़ाई है। ये देखिए, ये नॉन स्टिक पैन है। इसका साइज़ बिल्कुल परफेक्ट है कि हम इसमें अच्छे से कुकिंग कर सकते हैं। आप देखिए, मैं आपको हाथ से भी इसका साइज़ नाप के बता रही हूँ। तो ये बिल्कुल कुकिंग के लिए परफेक्ट साइज़ है। इसके बाद मैं आपको तवा दिखाती हूँ। ये देखिए, साइज़ भी कुकिंग के लिए जो हमें चाहिए वही साइज़ है। इस पर चीला, उत्पम वगैरह हम ऐसी चीज़ें आराम से बना सकते हैं जो बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। लेकिन ये डोसे के लिए थोड़ा इसका साइज़ मुझे छोटा लग रहा है। ये नॉन स्टिक है जिसमें कि जो हम कोई भी जैसे चीला और कुछ ऐसे बनाएंगे वो चिपकेगा नहीं, बहुत आराम से बन जाएगा। बाकी क्वालिटी इसकी मुझे अच्छी लगी। और अब मैं आपको कढ़ाई दिखाती हूँ। कढ़ाई भी देखिए, कढ़ाई का भी साइज़ बिल्कुल परफेक्ट है। ये इंडक्शन बॉटम है तो ये इंडक्शन के हिसाब से इसका साइज़ बिल्कुल ठीक है। ये चार से पाँच लोगों के लिए इसमें खाना आराम से बन सकता है। आप देख सकते हैं, मैं आप, आपको इसे हाथ से भी नाप कर इसका साइज़ दिखा रही हूँ। और साइड में ये इसके साथ कुछ हैंडल आई हैं, उसे लगाने के लिए ये दिया हुआ है। इसमें ये बाद में जब हम यूज़ करेंगे तो इसमें हम इसमें इसमें हैंडल लगा देंगे। और इसका बॉटम देखिए आप, इंडक्शन बेस है।
और इसका कलर भी बहुत सुंदर है। तो मुझे ये वाला जो कलर है बहुत अच्छा लगा। इसमें वैसे कई तरह के कलर आते हैं, आप देख सकते हैं, ब्लैक, ब्लू, रेड। तो जो भी आपको पसंद आए आप वो अपनी चॉइस से ले सकते हैं। अब मैं आपको जो इसके हैंडल हैं वो लगा के दिखाती हूँ। इसके हैंडल भी बहुत ही ईजीली इसमें फ़िट हो जाते हैं। आप देखिए, बस मैं इसको थोड़ा सा अंदर इसको करके जो बटन है इसका इसको प्रेस किया है तो ये बिल्कुल बढ़िया तरीके से बिल्कुल फिट हो गया है। देखिए इसकी लिड है, लिड भी देखिए कितनी अच्छी है। इसका जो ऊपर से जो पकड़ने वाला जो इसका बेस है वो भी बहुत स्ट्रॉन्ग है। तो मुझे इसका जो सारा ऑल ओवर सारा जो चीज़ें हैं सभी चीज़ें अच्छी लगी। ये मैं कढ़ाई पर लगा कर देख रही हूँ। देखिए कढ़ाई पर भी बिल्कुल इसका साइज़ कई बार बड़ा छोटा आ जाता है, लेकिन ये बिल्कुल अच्छे तरीके से इस पर फिट हो गई है। ये लिड कढ़ाई और जो पैन है ये दोनों पर ही कुकिंग के लिए बिल्कुल अच्छे तरीके से फिट हो जाती है। तो एक हज़ार चार सौ पंद्रह रुपये में मुझे ये जो तीनों सेट मिले हैं ये बिल्कुल परफेक्ट हैं। तो आपको आज की वीडियो मेरी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.